देश भर में विभाजन विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाया गया। हमारी संवाददाता रमा त्यागी ने पाकिस्तान से आए उन शरणार्थियों से बातचीत की जिन्हें विभाजन का दर्द और दंश सहना पड़ा।
15 अगस्त को देश अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। चारों तरफ तैयारियाँ हैं, धूम है और चारों तरफ खुशी का माहौल है, उत्साह का माहौल है और हो भी क्यों ना, क्योंकि आज हम एक स्वतंत्र फिजा में सांस ले रहे हैं। लेकिन 14 अगस्त को मिला विभाजन की विभीषिका का दंश भी, जिसमें लाखों परिवार बेघर हो गए, करोड़ों लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे और बहुत से लोग थे जो कि पाकिस्तान से इस दंश को झेलते हुए यहाँ पर आए।
भय ये था जी, हमारे जो गांव के लोग थे या कस्बे के लोग थे वो तो कुछ कहते नहीं थे। वो तो ये कहते थे आराम से रहो पंडित जी, कोई दिक्कत नहीं है, ये बहनें हमारी हैं, ये बेटियां हमारी हैं, ये माएँ हमारी हैं, इनका हमने दूध पिया है, आपके घर का अन्न खाया हमने। और रात को वो आठ दस गांव के लोग बुला लेते थे और रात को मारते थे। तो धीरे धीरे हवा फैलने लगी। तो फिर क्या दर्द था जी, जो मरता क्या नहीं करेगा। एक दिवस, एक दिन काला दिवस होना चाहिए, कम से कम लोगों को याद रहे।
जब विभाजन हुआ था तब आप कितनी बड़ी थी?
मैं फाइव मंथ की सिर्फ।
पाँच महीने की। तो आपको याद नहीं होगा, आपने क्या सुना उस दौर के बारे में?
जो अपनी माँ से पापा से सुना वही पता मेरे को। तो माँ कह रही थी जैसे निकले एकदम, हम लोग तो वहाँ पाकिस्तान बहुत अच्छे घर में रहते थे, हमारा दो मंजिला और अच्छा मतलब शहर था चिन्योट, तो वहाँ रहते थे। जैसे लोगों को पता चला कि यहाँ एकदम लोग जाएंगे तो अपने घर से साथ वाले गांव में लालियाँ गांव था, वहाँ चले गए थे। उनकी मासी की बहनें वगैरह ना वहाँ पे यंग रहती थी, उनको लेने की उनको पहले ले आऊँ। उन्हें अपनी तो चिंता ही नहीं थी कि मेरे घर में छोटी सी बेटी है, पत्नी है, माँ है, इन्हें छोड़ के उनको लेने चले गए। और हमारे फादर तो हमें आके रास्ते में कुरुक्षेत्र में मिले, मेरे माँ दादी और हम लोग सब वहाँ से ऐसे आ गए। मेरी माँ ने सोचा वो भी कहीं डेथ हो गई होगी, मर गए होंगे।
विभाजन के विभीषिका के दंश की जो दास्तां है वो बहुत दर्द भरी है, बहुत लंबी है और अपने आप में एक बड़ा संदेश है कि जब देश बंटता है तो उससे परिवार टूटते हैं, उससे जो आम लोग हैं वो उनको काफ़ी परेशानी होती है। कैमरामैन राहुल चोपड़ा के साथ रमा त्यागी, DD News, कृष्णानगर, दिल्ली।